अस्लाम अलेकुम वल्कम टो असमा धंशेज किचन आज हम बनाने जा रहे हैं श्रेड़ चिकन जिसके लिए हमें चाहिए बोनलेस चिकन तीन सो ग्राम ब्लैक पेपर पाउडर हाफ टी स्पून सॉल्ट एज रिक्वायर्ड जिंजर गालिक पेस्ट वन टी स्पून वाटर वन कप मेथर्ड सबसे पहले एक कडाई में एक कप पानी दाल दे फिर इसमें बोनलेस चिकन के पिस्पून सॉल्ट ब्लैक पेपर पाउडर जिंजर गालिक पिस्ट सारी चीज़ों को चिकन में मिक्स कर ले अब इस चिकन को दो मिनट के लिए कवर करके रखेंगे ताकि चिकन भाप में अच्छे से पक जाए चिकन को दो मिनट मीडियम फ्लेम पर कवर करके पकने के लिए छोड़ देंगे चिकन से कवर हटा लेंगे मिक्स कर लेंगे और चिकन के पिस्ट को पलट देंगे ताकि चिकन दूसरी तरव से भी पक जाए चिकन 50% पक चुका है अब हम इसे इसी तरह मीडियम फ्लेम पर और दस से बारा मिनट पकाएंगे ताकि चिकन अच्छे से गल जाए और अच्छे से श्रेड हो जाए चिकन पक देया है अब हम इस चिकन को डिश में निकाल देंगे थोड़ी देर ठंडा होने के लिए रख देंगे अब हम देखेंगे कि चिकन को किस तरह श्रेड किया जाता है सबसे पहले चिकन का पीस ले और उसको फोक की हेल्प से श्रेड करने इसी तरह सारे पिसेज श्रेड कर ले अब हम देखेंगे चिकन श्रेड करने का दूसरा मेथड चिकन ले उसको हाथ की हेल्प से श्रेड कर ले इसी तरह बागी सारे पिसेज को भी श्रेड कर ले श्रेड चिकन रेडी है हम इस श्रेड चिकन को कबाब, कटलेट, रूल या चिकन पफ चिकन मेंस बनाने के लिए यूज करेंगे अब हम इस श्रेड चिकन को एक डब्बे में भर कर फ्रीजर में रख देंगे और अपनी जरूरत की हिसाब से इसे निकाल कर यूज करेंगे अगर आपको हमारी ये रिसेपी पसंद आती है तो प्लीज लाइक करें और सब्सक्काइब करें हमारा चैनल ये र्याओे लाओए सुश करें लाँ से निकाल करेंगे